नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। virat kohli T twenty विश्व कप के बाद भारतीय टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी छोड़ चुके हैं। अब ऐसे में लगातार सवाल यही उठ रहा है कि क्या वो आने वाले वक्त में ओ डी आई और टेस्ट टीम के कप्तान रहेंगे या नहीं। फिलहाल आपको बता दें कि अगले सात दिनों में विराट कोहली की कप्तानी का भविष्य तय हो जाएगा। दरअसल साउथ अफ्रीका जाने वाली भारतीय टीम का ऐलान इसी हफ्ते होना है और उसी में यह तय हो जाएगा कि विराट कोहली अगले वक्त भी Team india के कप्तान रहेंगे या फिर उन्हें bcci कप्तानी के पद से हटाता है। फिलहाल खबरें यही निकल कर आ रही हैं कि हो सकता है कि विराट कोहली को एक और या वनडे या टेस्ट की कप्तानी से आ, हटा दिया जाए। फिलहाल इसकी उम्मीदें थोड़ा बहुत कम लग रही हैं, लेकिन जहां तक पुख्ता जानकारी ये है कि टेस्ट टीम के कप्तान विराट कोहली लगातार बने रहेंगे। केवल ओ डी आई की कप्तानी को लेकर थोड़ा संशय बरकरार है। आपको बता दें कि मुंबई में इससे पहले तीन दिसंबर से टेस्ट भी शुरू हो रहा है और विराट कोहली रेस्ट के बाद वापस भी आ रहे हैं, जहां पर वो कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। लेकिन साउथ अफ्रीका, जहां पर सत्रह दिसंबर से भारत को सीरीज खेलनी है, जहां चार टी ट्वेंटी मुकाबले, तीन वनडे और तीन टेस्ट मैच खेले जाने हैं। वनडे टीम की कप्तानी और टेस्ट टीम की कप्तानी को लेकर इसीलिए चर्चाएं चल रही हैं। वैसे आपको बता दें कि rohit sharma T twenty team की कप्तानी संभाल चुके हैं और बतौर पूर्ण रूप से कप्तान बनने के बाद उन्होंने पहली ही सीरीज में न्यूजीलैंड का सफाया कर दिया था। फिलहाल अब देखना होगा कि विराट कोहली के कप्तानी का भविष्य किस तरफ जाता है।